नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rinky Education में। और आज से हमने Ladakh Police Constable की जो भर्ती आ रही है, जो रिक्रूटमेंट आ रही है, उसके लिए हमने जीके पोर्शन जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है उस भर्ती के लिए वो स्टार्ट किया है। इसमें हम हिस्ट्री से स्टार्ट करेंगे, हिस्ट्री के बाद ज्योग्राफी, फिर पॉलिटी, फिर साइंस, जो कि साइंस अलग से एक पोर्शन है Ladakh Police Constable में। अगर आप हमारे साथ जुड़े रहते हैं तो आप, हम विश्वास दिलाते हैं आपको कि आप इस भर्ती में आसानी से रिटन टेस्ट क्लियर कर लोगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट हम जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट हम क्वेश्चन के साथ थ्योरी को डिस्कस करेंगे, तो हमारे साथ जुड़े रहें। अगर आप लद्दाख पुलिस में कांस्टेबल बनना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होता। सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, चाहे वो जम्मू कश्मीर में पूछे गए हों, चाहे वो, अ, इंडिया लेवल के किसी भी एग्जाम में पूछे गए हों, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और सीरीज वाइज चलेंगे। पहले हिस्ट्री को कवर करेंगे, फिर ज्योग्राफी को, फिर पॉलिटी को, फिर साइंस को, इकोनॉमिक्स को, सभी टॉपिक जो मिसलेनियस टॉपिक होते हैं जीके के, उन सभी को कवर करेंगे। बस आप हमारे साथ जुड़े रहें अगर आप Ladakh Police Constable का एग्जाम क्लियर करना चाहते हैं। आज से हम हिस्ट्री को स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम कंप्लीट हिस्ट्री को यहाँ पे कवर करेंगे। सबसे पहले हम आज जो हमारा फर्स्ट लेक्चर है Ladakh Police Constable के लिए हिस्ट्री का, वो डिस्कस करते हैं। देखिए, जो हमारे हम एम सी क्यू वाइज चलेंगे जिसमें हम आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर आपका एक एम सी क्यू से डाउट बनता है तो अगले एम सी क्यू से या आने वाले एम सी क्यू क्वेश्चन से वो आपका डाउट निकल जाएगा। तो आप बस धैर्य बना के रखें। और हम इंग्लिश में यहाँ पे आपका, अ, टाइप होगा क्वेश्चन और हिंदी में हम इसकी एक्सप्लेनेशन कर देंगे, तो हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में ये आपका कवर हो जाएगा। तो हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि which Indus valley site is located between the Sabarmati river and the Bhogavo river in Gujarat. भी साबरमती रिवर और भोगवा रिवर के बीच ऐसी कौन सी जगह है सिंधु घाटी सभ्यता की, इंडस वैली सिविलाइजेशन की, जो साबरमती रिवर और भोगवा रिवर के बीच में है। तो देखिए, साबरमती रिवर और भोगवा रिवर अगर हम देखिए, इनका जो कॉम्बिनेशन होता है वो गुजरात में होता है। तो गुजरात में जो यहाँ पे साइट है वो है लोथल। देखिए, जो गुजरात में है लोथल और साबरमती रिवर और भोगवा रिवर, ये दोनों अगर इनकी हम इनके बीच की जगह बनाएंगे तो गुजरात में बनती है, ठीक है।
अहमदाबाद भी साबरमती नदी के किनारे स्थित एक शहर है गुजरात का। तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन है कि लोथल कहाँ पे है, तो लोथल साबरमती रिवर और भोगवा रिवर के बीच में है, ठीक है। ये रोपड़ है, ये आपका पंजाब में पड़ता है। आलमगीरपुर है, ये आपका उत्तर प्रदेश में है। कालीबंगन ये आपका राजस्थान में है। तो आप यहाँ पे एक बार सारी की सारी साइट को देख लीजिए। लोथल है, ये गुजरात में है। यहाँ पे एक बंदरगाह थी जो काफी फेमस थी और सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो लोथल की बंदरगाह से ही अपना व्यापार करते थे। और रोपड़ कहाँ पे है? रोपड़ पंजाब में है। और पंजाब में एक अगर देखिए तो सबसे इम्पोर्टेंट साइट है पंजाब की, वो है रोपड़, इंडस वैली सिविलाइजेशन की। और आलमगीरपुर, आलमगीरपुर है, ये आपका उत्तर प्रदेश में है। और सबसे पूर्वी साइट अगर देखी जाए सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे पूर्वी साइट, तो वो आलमगीरपुर है, ठीक है। और कालीबंगन, ये कालीबंगन ये आपका राजस्थान में है। जूते हुए खेत यहाँ पे मिले और जो कहते हैं कि बैंगल्स मिले यहाँ पे, और इसी के कारण इनका नाम काली बैंगल, जो काले रंग की चूड़ियां मिली थी यहाँ पे, इसका इसे इसी के कारण यहाँ पे काली बैंगल यहाँ का नाम रख दिया, ठीक है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कि Indus valley civilization site of Mohenjodaro is situated in which country. जो मोहनजोदाड़ो है ये कहाँ पे है, ठीक है। तो नेपाल में तो कोई साइट ही नहीं है इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो अभी तक कोई फाइंड हुई है, ठीक है। और सबसे पूर्वी साइट हम देखें तो आलमगीरपुर है, वो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। तो नेपाल में तो यहाँ पे बनता ही नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करें मोहनजोदाड़ो की तो ये पाकिस्तान में है मोहनजोदाड़ो, ठीक है। और यहाँ पे एक मूवी भी बनी थी मोहनजोदाड़ो, तो वहां से आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं इस चीज़ को। तो मोहनजोदाड़ो थी वो पाकिस्तान में है, इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक साइट। मैंने आपको चार साइटें पहले बता दी, कौन सी का, किस राज्य में है, कौन सी किस जिले में है, कौन सी किस कंट्री में है। अब मोहनजोदाड़ो ये आपकी पाकिस्तान में, जो पहले हमने डिस्कस की थी चारों, वो चारों इंडिया की साइट है। राखीगढ़ी हिसार में है, बनवाली हिसार हरियाणा में है राखीगढ़ी, और बनावाली जो ये आपकी फतेहाबाद में है जो कि वो भी हरियाणा में है। रोपड़ में आपकी रोपड़ में है जो कि पंजाब में है, आलमगीरपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, कालीबंगन ये आपकी राजस्थान में है, लोथल ये आपकी गुजरात में है, धोलावीरा ये आपकी गुजरात में है। जो धोलावीरा में, जो धोलावीरा साइट है यहाँ पे जो आपका जो वाटर सिस्टम था, जो नहरी प्रणाली थी वो धोलावीरा में मिली है कि खेती करने के लिए जो धोलावीरा में जो जो कनाल सिस्टम था वेल एस्टेब्लिश था, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which Harappan which Harappan site is called Black Bengal. तो जो ब्लैक बंगाल किस हड़प्पा सभ्यता का दूसरा नाम है, वो काली बंगाल का दूसरा नाम है, ठीक है। और बनावाली मैंने आप फिर आप रिपीट करते रहेंगे यहाँ पे, बनावाली कहाँ पे है, ये आपकी फतेहाबाद में है। लोथल कहाँ पे है आपकी गुजरात में है। रोपड़ कहाँ पे है, ये आपकी पंजाब में है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, in Mohenjodaro is the largest building is. Mohenjodaro में जो लार्जेस्ट बिल्डिंग थी वो क्या थी? देखिए जो मोहनजोदाड़ो में थी वो ग्रैनरी थी, अनाज के भंडार थे, अनाज का अनाज का जो भंडार रखा जाता था उसे ग्रैनरी बोलते हैं। तो यहाँ पे जो मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी बिल्डिंग थी और सताईस रूम थे, ठीक है, सताईस रूम थे इसमें, सताईस रूम थे, ठीक है, और बहुत बड़ी बिल्डिंग थी ये मोहनजोदाड़ो की। यहाँ पे अनाज का भंडार किया जाता था, ठीक है। I think आपको ये पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि मोहनजोदाड़ो कहाँ पे है, पाकिस्तान में है। इसमें जो सबसे बड़ी ग्रैनरी थी, अनाज के भंडार यहाँ पे रखे जाते थे, ठीक है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कि the people of Indus Valley civilization worshipped. जो पीपल थे Indus valley Indus valley civilization के, सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो किसकी पूजा करते थे, वर्शिप्ड किसकी पूजा करते थे, वो वो करते थे पशुपति नाथ की, पशुपति नाथ की पूजा करते थे। देखिए मेल, अगर हम मेल गॉड में बात करें, ठीक है, अगर हम फीमेल गॉड में बात करें, अगर हम मेल में करें तो वो पशुपति की करते थे, अगर हम फीमेल गॉड में बात करें तो फीमेल फीमेल गॉड की जो पूजा करते थे वो मातर देवी, जो मातर देवी है उसकी पूजा करते थे फीमेल में, और मेल में, मेल गॉड में जो पशुपति की पूजा करते थे। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं question, who among the following was one of the discoverer of Indus Valley civilization. जो इंडस वैली सिविलाइजेशन का वन ऑफ द डिस्कवरर कौन था, इनमें से एक खोजकर्ता कौन था इंडस वैली सिविलाइजेशन का, तो वो बताना आपको। तो लॉर्ड डलहौजी ये तो आपका ब्रिटिश थे, विलियम बेंटिंक ये भी ब्रिटिश थे, ब्रिटिश रूलर थे, मीन्स की जो ब्रिटिश रूल रहा उसमें ये पदाधिकारी थे। और जो दयाराम सैनी थे, ठीक है, दयाराम सैनी थे, इन्होंने खोज की थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की। 1921 में जो हड़प्पा की खोज की, हड़प्पा साइट थी जो, ठीक है, हड़प्पा साइट थी जो, इसकी खोज की ये की थी दयाराम सैनी ने 1921 में। देखिए ये क्वेश्चन अगर हम डेट से क्वेश्चन देखें कि भाई डेट से क्वेश्चन इंडस वैली सिविलाइजेशन में आएगा तो ये आएगा 1921 वाला, ठीक है। अदरवाइज जितने भी पिछले एग्जाम हुए हैं, आप उठा के देख लीजिए, किसी में भी डेट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं बनता। अगर हम डेट से रिलेटेड क्वेश्चन देखें तो किसमें बनता है, वो इसी में बनता है कि दयाराम सैनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज कब की थी? 1921 में। 1921 में हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? दयाराम सैनी ने। 1921 में दयाराम सैनी ने किस साइट की खोज की थी? तो हड़प्पा की की थी। तीन क्वेश्चन बनते हैं, इसमें से एक चीज को हाइड कर देंगे, दो चीज आपको बता देंगे, एक चीज आपको यहाँ पे बतानी पड़ेगी, ठीक है। क्वेश्चन कैसे बन सकता है कि दयाराम सैनी ने हड़प्पा की खोज कब की थी? तो दयाराम सैनी ने हड़प्पा की खोज 1921 में की थी। दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि 1921 में किस साइट की खोज की गई? तो 1921 में जिस साइट की खोज की गई वो हड़प्पा सभ्यता थी। 1921 में हड़प्पा की खोज किसने की? दयाराम सैनी ने की। तो ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है। Main occupation of the people of Indus Valley civilization was. Sindhu घाटी सभ्यता के लोगों का जो मुख्य मुख्य जो पेशा था वो क्या था? देखिए जो मुख्य धंधा था, जो पेशा था वो क्या था इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों का? तो तो वो था एग्रीकल्चर, कृषि जो पेशा था इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों का। और कपास की जो फसल थी, कपास की फसल थी जो, ठीक है, वो भी वो करते थे। और जो मुख्य फसलें थी वो गेहूं व जौ थी, ठीक है, वीट और बार्ले, ठीक है। अगर हम इंग्लिश में देखें तो इसे वीट और बार्ले, ठीक है, गेहूं व जौ, गेहूं व जौ जो मुख्य फसलें थी। और कपास का भी इन्होंने इन्वेंशन किया था, इन्वेंट की थी कपास भी, और कपास की खेती भी इन्होंने आरंभ की थी। तो मुख्य पेशा था वो आपका एग्रीकल्चर था। और ये लोग सिंधु घाटी सभ्यता के लोग शहरी लोग थे और व्यापार वगैरह भी करते थे। और लोथल जो बंदरगाह थी गुजरात में, उसी के जरिए ये अपना व्यापार करते थे, ठीक है। And Indus Valley civilization was dash age civilization. तो इंडस वैली सिविलाइजेशन जो ए वो कौन सी सभ्यता जाना जाता है? ये ब्रोंज, ब्रोंज, ठीक है, ब्रोंज युग की सभ्यता जाना जाता है इंडस वैली सिविलाइजेशन को, ब्रोंज, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन करते हैं कि Mohenjodaro was locally named as. Mohenjodaro को जो जो स्थानिक लोगों द्वारा, जब वहाँ के रहने वाले लोगों के द्वारा जो नाम दिया गया वो क्या था? क्या वो माउंड ऑफ डेल्टा था, माउंट ऑफ डेड था, माउंट ऑफ लाइफ था, माउंट ऑफ डेजर्ट था? तो इनमें से आपको बताना है। और आप अपने क्वेश्चन है वो कमेंट सेक्शन में भी दीजिए और बाद में चेक कीजिए कि हमने कितने क्वेश्चन यहाँ पे सही किए हैं और कितने क्वेश्चन हमने यहाँ पे गलत किए हैं। तो आप उनका भी जो राइट आंसर कमेंट सेक्शन में भी आप साथ के साथ दीजिए और बाद में आप काउंट कीजिए कि हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं, जो पहले से तैयारी कर रहे हैं, जो जिन्होंने अभी शुरुआत की है प्रिपरेशन करने की, तो उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप इनको आप समझिए और इनको आप रट लीजिए बिल्कुल। और मैं आपके यहाँ पे कंसेप्ट भी यहाँ पे क्लियर करवा रहा हूँ। I think आपको यहाँ पे पूरे का पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। देखिए, मोहनजोदाड़ो हड़प्पा सभ्यता की एक साइड थी। सबसे पहले आप हड़प्पा सभ्यता आप समझिए क्या था कि 2500 ईस्वी के आसपास कुछ लोग जो पाकिस्तान, जो पश्चिमी पाकिस्तान था, पूर्वी पाकिस्तान था और पश्चिमी भारत था, इस साइड में बसने लग गए, ठीक है। उस टाइम अब, अब का पश्चिमी पाकिस्तान कह रहा हूँ, और उस टाइम तो पूरे का पूरा यहाँ पे इंडिया था। मीन्स कि ये इंडिया है, और मैं एक बार इंडिया ये ठीक है, ये इंडिया मान के चलिए आप, ये इंडिया है। और जो ये साइड थी, ठीक है, जिसमें आपका उत्तर प्रदेश का कुछ आ जाता है, पाकिस्तान का कुछ आ जाता है, गुजरात आ जाता है, राजस्थान आ जाता है, हरियाणा, पंजाब और जम्मू कश्मीर का कुछ जो मांदा वगैरह है वो इलाका आ जाता है जम्मू कश्मीर का। तो यहाँ पे 2500 ईसा पूर्व, ठीक है, 2500 बीसी में यहाँ पे लोग बच बसने शुरू हुए, यहाँ पे लोग रहने शुरू हुए, जो कि 1750 के आसपास यहाँ पे रहे, ठीक है। उसके बाद इनका पतन हो गया था, जो कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पे भयानक बीमारी आई और कुछ लोग कह रहे हैं कि बाढ़ के कारण इनका अंत हो गया था। तो इस सभ्यता का अंत 1750 के आसपास हुआ और 2500 के आसपास ये लोग यहाँ पे बसने शुरू हुए। और जो एरिया था इनका वो पाकिस्तान था, आज का आज का पाकिस्तान था, गुजरात था जो इंडिया में है, और हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर और महाराष्ट्र का दाइमाबाद था, और जम्मू कश्मीर का मांदा था जो रावी नदी के किनारे है, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके ये ये थे, ठीक है। तो ये आपके सिंधु घाटी सभ्यता का एरिया है। एक बार आप मैप में यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप इसे इंडिया का मैप मानते हो, ठीक है। तो जो यहाँ पे इस साइड में जो पूरे का पूरा था वो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बसे हुए थे, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि जो मोहनजोदाड़ो को वहाँ के रहने वाले लोग जो मोहनजोदाड़ो के एरिया में रहते थे वो उसे क्या कहते थे? तो माउंट ऑफ डेड, मृतकों का टीला बोलते थे इसे, माउंट ऑफ डेड, मृतकों का टीला, ठीक है, मोहनजोदाड़ो के लोग इसे। और जो दूसरे लोग थे उसे मोहनजोदाड़ो ही बोलते थे, वहाँ के रियासी लोग इसे माउंट ऑफ डेड बोलते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which metal was not known to Indus valley civilization people. भी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग, इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग किस धातु को जानते नहीं थे बिल्कुल भी? तो लोहा थे, उसे बिल्कुल भी नहीं जानते थे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग। लोहे से अपरिचित थे, लोहे से वो अननाउन थे, लोहे को बिल्कुल भी नहीं जानते थे वो। और लोहे की असल में खोज जो वैदिक सभ्यता में हुई है, वैदिक काल में हुई है, जो आर्य लोगों के आर्य लोग आए, उन्होंने लोहे को, लोहे की जो उन्होंने खोज की। सिंधु घाटी सभ्यता में लोहे को नहीं जाना जाता था, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं which which one of the following places of Indus Valley Civilization was situated in on the bank of Luni river. भी लूनी रिवर के आपके which of the following places Indus Valley Civilization situated on the bank of Luni river river के किनारे इनमें से कौन सी आपका जो जो एरिया है वो कौन सा था लूनी रिवर के किनारे। मीन्स की इंडस वैली सिविलाइजेशन की कौन सा पार्ट है जो लूनी रिवर के किनारे रहता था, वो था धोलावीरा, ठीक है। धोलावीरा जो अब गुजरात में है, ये लूनी रिवर के किनारे बसा हुआ था, ठीक है। लूनी रिवर जो आज राजस्थान में बहती है, कुछ मध्य प्रदेश में बहती है, तो धोलावीरा उस टाइम था जो वो लूनी रिवर के किनारे यहाँ पे बसा हुआ था, ठीक है। और धोलावीरा गुजरात में आबाद था। Indus Valley Civilization were built of, ठीक है। जो सिंधु घाटी सभ्यता है, इसके लोग जो अपने जो घर बनाते थे, जहाँ पे जहाँ पे रहते थे अपने, जो रैन बसेरे थे इनके, जो इनके घर थे, वो किस चीज़ के थे? क्या वो स्टोन के थे, पत्थरों के थे, लकड़ी के थे, वुड के थे, ब्रिक्स ईंटों के थे, या नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। तो जो इसका राइट आंसर है वो ईंटों के अपने घर बनाते थे। जो ईंटों का साइज होता था, जो रेशो होता था वन रेशो टू रेशो फोर में, ठीक है, ये ईंटों का यहाँ पे साइज होता था रेशो में। और सात यहाँ पे सेंटीमीटर की जो इनकी ईंटों की हाइट होती थी आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन की। और क्वेश्चन आए कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस तरह के घरों में रहते थे, तो ईंटों से बने घरों में रहते थे। जो घर होते थे वो ब्रिक्स के बने होते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Alamgirpur and Indus Valley site is situated in which of the following state, ठीक है। आलमगीरपुर, मैंने आपको कम से कम तीन से चार बार ये क्वेश्चन बता दिया है। अब इसका आप आंसर दे भी दोगे कि आलमगीरपुर हरियाणा में थी, या राजस्थान में थी, या जम्मू कश्मीर में थी, या उत्तर प्रदेश में थी। जो आलमगीरपुर थी वो उत्तर प्रदेश में ये साइट थी, ठीक है।
अगर बिल्कुल डीपली क्वेश्चन पूछ ले कि आलमगीरपुर किस उत्तर प्रदेश के किस जिले में है, तो वो मेरठ में है। बाकी ये क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं पूछेगा, ये उत्तर प्रदेश के एग्जाम में पूछ लेगा अगर उत्तर प्रदेश का कोई एग्जाम है। अदरवाइज अगर किसी और राज्य का, जैसे हम लद्दाख यहाँ पे की तैयारी कर रहे हैं, Ladakh Police Constable की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें तो ये क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं पूछेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं कि धोलावीरा is noun as, Dholavira को किस अन्य नाम से जाना जाता है? क्या उसे हिसार के नाम से जाना जाता है? हिसार में तो एक अन्य साइट है राखीगढ़ी, तो ये तो गलत हो जाएगा। और कादिर इजलैंड, कादिर इजलैंड जाना जाता है धोलावीरा के अन्य नाम से, तो कादिर इजलैंड इसका राइट आंसर होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोगबा is noun as, जो बोगबा है उसे किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो बोगबा को सुराष्ट्रा, जो कि सुराष्ट्रा कहाँ पे है? सुराष्ट्रा है आपका गुजरात में, और सुराष्ट्रा की एक टीम भी है रणजी ट्रॉफी में, जो डोमेस्टिक क्रिकेट होती है हमारे इंडिया में, उसमें एक रणजी ट्रॉफी होती है, और रणजी ट्रॉफी में हमारी सौराष्ट्र की एक टीम भी है, ठीक है। तो बोगबा सौराष्ट्र को जाना जाता है, और बोगबा रिवर भी है, ठीक है, और बोगबा रिवर भी है, वो इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक साइट है। Which of the following Harappan site was not located in Gujarat? भाई इनमें से कौन सी साइट है वो गुजरात में नहीं है? तो लोथल भी गुजरात में है, सुरकोटड़ा ये भी गुजरात में है, धोलावीरा मैं आपको बता चुका हूँ गुजरात में है, लूनी रिवर के किनारे पर है। दाइमाबाद, तो दाइमाबाद कहाँ पे है? दाइमाबाद आपकी महाराष्ट्र में है, तो ये गुजरात में नहीं है, ठीक है। कपल, कपल बुरियल, कपल बुरियल दो लोगों का शव was found in which of the following Harappan site, ठीक है। दो लोगों का शव, ये आपको बताना है कि दो लोगों का शव है वो कहाँ पे मिला, ठीक है। तो वो आपका लोथल में मिला था। लोथल कहाँ पे है? गुजरात में। हड़प्पा कहाँ पे है? पाकिस्तान में। मोहनजोदाड़ो कहाँ पे है? जो आपकी, आपकी पाकिस्तान में है। तो लोथल में मिला था दो लोगों का शव। The great bath of Indus Valley civilization, the great bath of Indus Valley civilization is found at, is found at, ठीक है, is found, founder नहीं है ये, फाउंड है, is found at, तो कहाँ पे मिला था? जो स्नान घर था, ठीक है, बहुत बड़ा स्नान घर था जहाँ पे लोग नहाते थे। जैसे देखिए इसको दो तरीके से माना जाता है, कुछ बुक्स में ये बोला गया कि ये स्नान घर तीर्थ स्थान की तरह था, जैसे लोग गंगा में नहाते हैं, गंगा जी में नहाते हैं और तो ऐसे एक स्नान था, जैसे तीर्थ स्नान होते हैं, जैसे सरोवर होते हैं, जैसे हरियाणा में ब्रह्म सरोवर है, ऐसे एक सरोवर था ये। और कुछ लोग बोलते हैं कि ये वहाँ के जो जो लोग थे जो वो इसमें नहाने के लिए आते थे, वैसे ही नहाने के लिए आते थे, तो वो मोहनजोदाड़ो में था। तो ग्रेट बाथ कहाँ पे है? मोहनजोदाड़ो में, विशाल स्नानागार, ठीक है। The social system of Harappan was, जो सोशल सिस्टम था कि वहाँ पे सामाजिक सिस्टम कैसा था, क्या वहाँ पे स्लेव लेबर थी, जहाँ फेयरली एगलेटरियल जहाँ पे वो सिस्टम था, जहाँ कलर वर्णा बेस्ड था, मीन्स की ब्लैक एंड वाइट का वहाँ पे भेद किया जाता है, जहाँ कास्ट बेस बेस्ड था, क्षत्रिय शूद्र वैश्य वो था, तो वहाँ पे बिल्कुल समान, वहाँ पे कोई भी तरह का किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाता था। हड़प्पा सभ्यता में किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाता था, वो सभी लोग समान तरीके से रहते थे, सभी को समानता का अधिकार था वहाँ पे, ठीक है, राइट टू इक्वालिटी था और बिल्कुल समानता का वहाँ पे अधिकार था। और कोई भी वहाँ पे कोई भी वर्ण बेस्ड सिस्टम नहीं था, कोई भी कलर बेस्ड सिस्टम नहीं था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the time period of Indus Valley civilization. Indus Valley civilization का जो टाइम पीरियड है वो क्या था? तो 2500 से लेकर 1750 इसका, देखिए सबसे ज़्यादा अगर इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक ऐसा क्वेश्चन ढूंढना पड़े हमें कि सबसे ज़्यादा जो मतभेद है किसी क्वेश्चन पे, तो वो ये है। अगर हम इसका एक, एक बेसिक इसका टाइम पूछा जाए, बिल्कुल एक सबसे सटीक पूछा जाए, तो वो है 2500 से लेकर 1750, 2500 से लेकर 1750 तक इसका जो टाइम है वो बीसी तक है, बिफोर क्रिश्चियन, ठीक है। The Harappan had commercial relation with, जो हड़प्पा के थे वो व्यापारिक संबंध किससे थे, जिससे वो व्यापार करते थे? क्या वो चाइना से व्यापार करते थे? नहीं। जावा से व्यापार करते थे? नहीं। मेसोपोटामिया से वो व्यापार करते थे, ठीक है, मेसोपोटामिया से व्यापार करते थे वो अपने, जो इराक में है मेसोपोटामिया, इराक का, इराक की एक सभ्यता है मेसोपोटामिया, तो उस सभ्यता से वो व्यापार करते थे, ठीक है, मेसोपोटामिया से। और बर्मा जो कि आज का म्यांमार है, इससे भी वो व्यापार नहीं करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one of the following Indus Valley site is in Pakistan. जो इनमें से बताना है कि हमें इनमें से कौन सी साइट है वो पाकिस्तान में है। लोथल गुजरात में है जी, कालीबंगन ये राजस्थान में है, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में, हड़प्पा ये जो साइट है ये पाकिस्तान में है, इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो साइट है। तो हमने लगभग टॉपिक यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता का कवर कर लिया है, टाइम बता दिया है, कौन सी साइट किस राज्य में है, नदियाँ बता दी हैं आपको मैंने। और मैं कुछ और नदियाँ बता देता हूँ, जैसे मोहनजोदाड़ो और चुंदड़ो, ये इन, जो इंडस सिंधु नदी है, इंडस रिवर है, उसके किनारे पे है, ठीक है। और जो आपकी कालीबंगन साइट है राजस्थान में, वो घग्गर नदी के किनारे पे है, ठीक है। और जो आपकी मांदा है जम्मू कश्मीर में, वो आपकी रावी नदी के किनारे है। तो ये इसकी कुछ रिवर्स हैं जो पूछी जाती हैं। और मेरे हिसाब से टॉपिक कंप्लीट हो चुका है हमारा सिंधु घाटी सभ्यता। और अगले टॉपिक में हम जो हमारा Ladakh Police Constable का जो टॉपिक होगा उसमें हम अगला हमारा टॉपिक होगा वैदिक समाज। और वैदिक समाज के साथ साथ हम उसमें जल्दी जल्दी हमने पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, पूरी जीके कंप्लीट करनी है। उसके साथ हम वैदिक समाज के साथ साथ हम बौद्ध धर्म का और जैन धर्म का, इन तीनों टॉपिकों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि आपके ये दिमाग में चले जाएंगे और आप इनमें से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं करने वाले हो और आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। बस आप अपनी फिजिकल की तैयारी रखें, एग्जाम की हमारे पे छोड़ दें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको ये चैनल पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।